देखे भाई कलमन की बात थी नरेंदर मोदीजी की अदिल की बात वो देश का नहीं सुनते हैं वो जुनजुना की बात कर लिए अब पूरे देश में बिहार को असंगटी छेद में मार्डे की तेयारी कर लिए देश को तो किये ही उन्होंने कल बिधियार्थियों की बात नहीं किया 55 लाग बंचे की बात उन्होंने नहीं की मतलब मोदीजी और नितिसकुमार के एजेंडे में नीट एग्जामनिशन बच्चे या कोई भी परत्योक्ता वाली बच्चे के बारे में कोई सोच नहीं है मेरा सीधा आरोप है मोदी जी और नितिस कुमार पे कि 500 केस से भी कम होने पर देश को बंद करने वाले आज लोगडाउन की बात क्यों नहीं कर रहे हैं और बच्चे को मारने की तैयारी क्यों कर लिया पिछले तीन दिनों में केस की संख्या 28 अगस्ट को 77,266 29 अगस्ट को 76,442 30 अगस्ट को 78,761 ये तीन दिन का हिसाब है और सत मिर्थ्यू डेली 850 से उपर है पिछले एक महने से केंसर कार प्रधान स्वास सचीव एक भी प्रेस कांफरेंस नहीं किया कोराना के बरते मामले में मीडिया ने पूरा चुप्पी थाम लिया और नरेंदर मोदी के साथ और नितीज के साथ खड़ा हो गया ये मीडिया का कैसा चरीत रहे अगस्ट में हुए टॉप न्यू चैनल के 500 डिवेट में सिर्फ एक डिवेट कोराना पर हुआ है मात्र कोराना पर एक डिवेट ये कैसा चरीत है आप सुसान पर जवरदस्ति केंद्रित किये वह हैं जबकि वो सिर्फिया इंक्वारी हो गई आप तैक करिये समय निर्धारित करिये डिवेट का मुद्दा वो अब नहीं है डिवेट का मुद्दा है कि और दुनिया का सबसे बड़ा कौराना नमबर वन पर भारत जा चुका है इससे बड़ा जगन अपराद क्या हो सकता है और उसके बाद पैटालिस लाग के स्टूडेंट को मर्माने की तैयारी ये दुख़द है भाई इससे बड़ा दुख़द मैं समस्ता हूँ अब ये सवाल लोगडॉन की सबसे ज़्यादे मार गरीब पर परी सुनियोजित तरीके से गरीब बना जा रहा है सुनियोजित और सिर्थ सिर्थ पुझी पत्यों के लिए अदानी अमानी इनके लिए चालिस करोर लोग अत्यदीक गरीब से गरसीत हो चुक है नोटमंदी जी एस्टी के बाद कॉराना भाइरस में पिछले पैतालिस साल में बेरोजगारी अपने सबसे उचाई अस्थान पर है सबसे बिहार की 88% कामकाजी अबादी ऐसी है जो रोज कमाती खाती है उन सभी को सरकार ने अत्यदीक गरीबी में धके लिया और नितिश कुमार सबसे बड़ा दुस्मन है बिहार के इस गरीब के पहरे गरीबी सरकार नारा होता था गरीबी हटाओ अब यह नारा हो गया गरीबी बढ़ाओ नरंदर मोदी जी और नितिश कुमार गरीबी बढ़ाओने की तयारी जान पूछ कर अड़ानी अंबानी गुलाम बना जा रहा है भारत का सब चैमीर रखती होकर अपने करमचारियों को निकाल सकता है वो बेपारियों के लिए देश क्यास कुछ सोचेगा यह सवाल सीधा है कि कोराना भारस पर क्यों कोई चर्चा नहीं हो रही है दूसरा बिहार के मजदूर छो महने पर उनको पैसा देकर प्लेन का टिकट भेज़ करके विहार से ले जाये जा रहा है और नितीश कुमार मस्त है तीसरा चुनो के महिने में नितीश कुमार का उद्धाटन और घोसन क्यों हो चुनो आयोक से आगरा करेंगे कि अभी लम रोक लगाई जाए ये गलत है पैसे नहीं होने के कारण उसके बाद भी आप लोक डॉन की बाद अलोक डॉन की बाद खत्म हो गई ये अलोक डॉन और अलोक डॉन फोर ये बिल्कुल गलत है इसलिए जो देश दुनिया के नंबर वन पर चला जाए वहाँ चुनो की प्रकिडिया बच्चों के एक्जाम की प्रकिडिया ये बिल्कुल गलत है चुनो आयोक सरकार कम्प्लिट मिली भी है ये सीधा मेरा अरोप है कोई कम्परमाइज नितीजी ना मुझे आसर्ज होता है ना ये अपराद पर चर्चा करते हैं आसर्द होगा आपको कि बिहार की इस्थिती में बहुत किलियर है आप आज पूरे बिहार की जंता लगबग बिहार छोड़ करके चुनोई मेहने में बाहर जाने की तैयारी और एक भी आटमी उस पर रोपनी है आई हुए मज़गूरों के साथ नितीजी स्कुमार ने अपराद किया है जगन अपराद दोर बरी घटना और अभी भी पचास लाक लोग घर वापस नहीं लोटे है बार के लेकिन एक एस तारिक के बार सभाव सुरू होगी क्या कोराना भारस देश से खतम हो गया क्या पोजिटिव केस खतम हो गए हम लोगों ने आस्ताय किया है पहला राज संसद्य बोर्ड प्रोफेसर अभय कुमार्स केमिस्टि के हेड अब डिपार्टमेंट पटना इनवर्चिती वो संसद्य बोर्ड के चेर्मेन होंगे राज संसद्य बोर्ड सचीव होंगे श्री अब्धेश पदेन सदस होंगे अध्याच रगपती सिंग जी रागबेंदर कुस्वा जी और उमेर खान उर्फिक का खान जी वर्किंग प्रिजडेन उसके बाद उसके सदस होंगे प्रोफेसर अभय कुमार्राम एक्स दीएस दी ये पार्लिया मेंट्री बोर्ड एस्टेट के कमिटी की घोस्टना जो एस्क्रिणिंग करेगी पंदरा सेप्टेंबर के पहले और पंदरा और बीस के बीच हमारी पार्टी और हमारा गड़मंदन मुक्मंत्री के नाम की घोस्टना करके चुनों में आएगी और हम अत्यान पिछ्रे जाती है और दलीट पर हमारी पार्टी अडिग है हम अत्यान पिछ्रे या दलीट में से नाम की घुशना करें उस पर कोई कम पर्माइज नहीं होगा केंद्रिय संसद्य बोर्ड अध्याद चाजय कुमार भुलगानी जी एक समेले सचीव एजाज अहमद साहब प्रदान महा सचीव पदेश सदस राजे संजन और पपू यादव डॉक्टर एकलाग अहमद सदस प्रेमचन सिंग लजीद सर्मा जी रामचंदर सिर्य यादव एक समेले जैसी मार, रच्टियमचMoreचीव, डिटाइट डिई.जी राजेंदर राम हरेराम महतों अंगे पिछला प्रकोष विनोत कुमार निशाद और प्रपेसर दानीश ये राच्टियमचीर कमिटी की घोषणा की गई है संसद्य समीती की और तीसरी अंतिम घोसना सभी पाथियों से बात करने की की गई है जिसमें हमारे पाथ सदस्य कमिटी हर मोर्चे से बात करेगी जिसमें हमारे वर्किंग प्रिस्डेंट एकलाक आमद रामचंदर सिंग यादव एजाज आमद रगपती सिंग रगवेंदर कुस्वा जी ये पाथ सदस्य कमिटी सभी पार्टियों से के निता से बात कर बिहार को एक मजबूत विकल देने की तेयारी हम करेंगे और ये अगले सेप्टमबर तक हम उसको आपके सामने लाएं आगे कुछ पूछना तो पूछ जी ये तीसरा कमिटी जो होगी वो मैंने बता है लाइक मैंडेट लोगों से बाचीत होगी हर परस्थितियों में जो तीस साल हम किसी से भी बात करेंगे तीस साल में जो सरकार में सिर्षत पर रहा करके काम किया है जोरी नहीं हम उससे बात करेंगे लेकिन उस दल से भी बात करेंगे आपने कहा कि मुख्य मंद्री का चेरा कोई अधियान तो पिछड़ा या दलित होगा है अहां मेरे तरफ से बिलकुल नहीं है मैंने बहुत किलियर इस पर है कि अधियान पिछड़ा और दलित में से हम सामने लाएंगे आप पपू यादब की चिंता मत करिए आज मेरे लिए पिहार और बिहारी है सर जाओ को स्यम कंडिएट पपू यादब हो सकते हैं लेकिन बिहार के सिएम कंडिएट सीधा है अत्यांत पिछरा और दलितमें से हम लाएंगे सबसे बात करेंगे आप चिंता ना करिए सर सबसे बात करेंगे सबसे सबसे बरतमान सरकार में जो हैं उनको छोड़ सबसे बात करें सर सबसे बात करेंगे सर आर जेडी से भी बात करेंगे जोड़ी नहीं है कि आर जेडी से बात नहीं करेंगे उनसे भी करेंगे मेरा साफ है RJD सरकार में रही है, जोड़ी नहीं कि RJD के मुकमंत्री पर हमारी समतियो दल से बात करने में कोई आपपती नहीं RJD के मुकमंत्री पर समति नहीं कोई बीचार नहीं है गजा बात करते है समय आने दि निस्ट्रों से सरद यादब ती बीमार है है और सरज यादव को आप अपमानित करेंगे और नितिस्क मार तीन बार बात कर लेगा रेस्पेक्टेबू नेता है सरज आदव जी को वहां नहीं मिले यहां मिले कहीं यहां गिरा वहां गिरा किसी रह नहीं सकते हैं उनका पाइब नहीं हुआ आरजेडी में आरजेडी में रेस्पक्त किसका होता है मातर पाच आदमी की आरजेडी है लालू यादवी को छोड़ दूँ आरजेडी है किसकी बात खता में उस पर छोड़ दीजिए बिहार बचानी जिम्मेदारी है जो दो आदमी तीस साल रहे मेरा वहाँ समझ होता कि हलावे सबसे बात करे इगी भया पार्टी ताय जो करेगी संसधिया कमिटी बना दी गई वो ताय करे गी तो उसी वहां कहेगी तो लड़ेंगे ना कहेगी तो नहीं लड़ेंगे लेकिन बालमी की नगर का बाई एलेक्षन हमारी पार्टी या कोई न कोई अच्छा उमिद्बार मांग सपोर्ट करें मालमी की नगर में चुनाव लड़ेंगे सबसे बात हो रही है माजी जी से भी बात हो रही है मुके सनी से भी बात हो रही है कुसवाजी से भी बात हो रही है डेली बात हो रही है और डेली बात होगी सर मोहर उनको लगा ना मैं बात डेली कर रहा सर हम पात साल पर होकाद बताएंगे नितिश कुमार को पात साल का स्वेट पत जानी करें कोई 15 साल 15 साल की चीज नहीं होगी 5 साल की बात हो रही है सर मेरे तरफ से अतन पिछला और दली सीधा सामने है उस पर कोई कम परमाज नहीं है इसने घृटाला योजना है बर्बार योजना है आवास योजना है और पार्टी फंडी कत्रा करने वाला योजना है सब्सक्राइब को रोग लगाना चाहिए यह बिल्कुल है तीन मेहना चुनाओं के पहले कोई उद्घाटर और शिल्यानियास नहीं होनी चाहिए था सार मैंने किसी को सीम नहीं बनाया मैं दली तो रतन पिचरा पर दो सालों सी कटा हूँ और यदि उसी के घड़ बंधन के लोग कह रहे हैं खुद उनसे पुछिए कि वो विकास नहीं किया तो उनकी बात करें मैं उनकी बात नहीं करना चाहूँगा अब उन लोगों का जबाब नहीं दूँगा जो परजीमी है जो अपना जमीर और अपना चरित्र बेच करके राजनेती करते हैं मुमत खुलबाई ये क्या-क्या बेचते हैं बोल देंगे तो बारा अनर्थ हो जाएगा सबका पता है कि किस घर में क्या पेचते हैं सर अलब संक्यक रहेंगे दिप्टी स्यम रहेंगे जोड़ी थोड़ी हम एक सो सीट पेर आ जाएंगे घटबंदन मजबूत होगा हम नीचे आ जाएंगे आप कहे चिंता करते हैं एक आदमी की सरकार कैसे बन गई पान्दा साल पर बात करेंगे 15 साल 15 साल क्या होता है पहले भी 15 साल कह ए जबाब चैवाब करेंगे इना ख़्यार की 010 और आदमी अप्टावर्त मिंद्धा नहीं है और बरतमान मुद्धा पर आए और वर्लत पर बहत करेंगे अतीड पर नहीं झाल झाल झाल